हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं class eleven history NCERT CBSE nomadical empire, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है कक्षा ग्यारहवीं इतिहास का जो है अध्याय आवार साम्राज्य, और ये एनसीईआरटी पे आधारित है जो कि ग्यारहवीं कक्षा के बच्चों के लिए है। इसमें हम कुछ क्वेश्चन पे एनालाइज करेंगे, समझेंगे, जो एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। हमारा यहाँ क्वेश्चन जो हम करेंगे वो हिंदी इंग्लिश दोनों ही माध्यम में रहेगा, तो ये और भी आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो हर एक क्वेश्चन को समझिए, देखिए और विचार कीजिए। लेकिन आपको पता है कि टॉपिक करने से पहले, क्वेश्चन करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और इवन अमल भी करना चाहिए, वो ये है
कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
Today we discussion most important chapter here, the three orders. The three order is the most important chapter here for 11th history. But next question arrive here is important. Discuss the achievement of the nation states. You know that. Discuss the achievement of the nation states here. That's important. The nation states are known as the achievement. The nation states are the known as the achievements, some of them were here. The rises of the nation states cruised the power of the Lord, and this made people free from their excess. They paved way to the sitting of paces, and they tough the people to give a support their kings. The unfused the spirit of nationalism among the people of different classes here.
They took a remarkable step for the consolidations of economics of state and they contribute a lot in the development of language, literatures and architecture. You know that is important here. यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं चैप्टर तीन वर्ग काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्लास ग्यारहवीं सीबीएसई एनसीईआरटी हिस्ट्री। हमारे समक्ष जो अगला क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि राष्ट्र राज्य की उपलब्धियों पर चर्चा करना है। राष्ट्र राज्यों की उपलब्धियों पर यहाँ पर जानना है कि राज्य राष्ट्र की क्या उपलब्धियाँ थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। देखा जाए तो राष्ट्र राज्य उपलब्धियों के लिए जाने जाते हैं और इनमें से कुछ थे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थे। पहली पॉइंट की तरफ अगर नज़र करें हम तो कहते हैं राष्ट्र राज्य के उदय, उदय ने राजाओं की शक्ति को कुचल दिया। जब राष्ट्र और राज्य का उदय हुआ तो राजाओं की शक्ति कुचल गई, क्योंकि कारण ये था कि राष्ट्र और राज्य होने से यहाँ पर डेमोक्रेसी हो गई और इससे जो राजाओं की शक्ति थी उनकी शक्ति तहस नहस हो गई और इससे लोगों को उनकी जायदादियों से मुक्ति मिल गई। यानी जो राजा जायदादी करते जो तनाशाह होते थे उनसे लोगों को जो है मुक्ति मिली और ये ज़रूरी भी था कि उनको मुक्ति दिलवाई जाए। उन्होंने शांति स्थापित करने की मार्ग जो है प्रस्त किया। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात था कि उन्होंने शांति स्थापित करने का मार्ग जो है प्रस्त किया। इवन देखा जाए तो उन्होंने लोगों को अपने राजाओं का समर्थन करना भी सिखाया। राष्ट्र राज्य की उपलब्धियाँ यही थी कि उन्होंने लोगों को अपने राजाओं का समर्थन करना भी लोगों को सिखाया। उन्होंने विभिन्न वर्गों के लोगों में राष्ट्रता की भावना का भी संचार किया, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते हैं कोई भी देश तब तक सफल नहीं होता है जब तक लोगों में अपनी राष्ट्रता की भावना के भावना नहीं होती है। जिनमें राष्ट्रता की भावना नहीं होती है वो कदाचित आगे नहीं बढ़ सकती हैं। इवन देखा जाए तो उन्होंने राज्यों की अर्थव्यवस्था को जो है सुदृढ़ करने के लिए उल्लेखनीय कदम भी उठाए। तो राज्य राष्ट्र राज्य की उपलब्धियाँ बहुत हैं और यहाँ पर हम कुछ जो है कदमों पर विचार कर रहे हैं, कुछ राष्ट्र और राज्य उपलब्धियों पर चर्चा कर रहे हैं। इसके अंतर्गत आखिरी बात यही रहती है कि उन्होंने भाषा, साहित्य और वास्तुकला के विकास में योगदान दिया। तो यहाँ पर बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण बात है जो मैंने आपके समक्ष रखा है, ये काफ़ी ज़रूरी भी है एग्जाम व्यू से, तो आपको समझना की ज़रूरत है कि राज्य राष्ट्र की उपलब्धियाँ क्या थी और ये उपलब्धियाँ जो है किसी भी देश और राज्य के लिए महत्वपूर्ण रहती है।
तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक भी खत्म हो जाता है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम व्यू से है। लग रहा है साधारण, लेकिन कहते हैं साधारण को साधारण नहीं समझना चाहिए। एग्जाम व्यू से हर क्वेश्चन बच्चों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, तो उनको करना जरूरी है। कहते हैं जिसको आप आसान समझ लेते हो वही कहते हैं ना कि छोटा चीज़ जो होती है ना, घाव बहुत तगड़ी करती है। छोटा क्वेश्चन ही बच्चों को जल्दी समझ में नहीं आता है। एमसीक्यू आता है आज के एग्जाम में, आंसर भी सामने होता है, फिर भी वो लोग नहीं कर पाते हैं। कारण क्या होता है कि उनको समझ नहीं होती है। और आपको पता है अगर क्वेश्चन समझ में आ जाती, क्योंकि ये तो बहुत हैरानी वाली बात है ना कि क्वेश्चन आपके समक्ष है, उसकी आंसर भी आपके समक्ष है, लेकिन फिर भी हम करने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। कारण होता है कि छोटा चीज़ ही बच्चों को बहुत नुकसान पहुंचा देता है। और ये बात यहाँ क्वेश्चन भी कहता है कि छोटा है क्वेश्चन, कोई खास नहीं है, लेकिन फिर भी इसको याद कर लेना काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। ठीक है, समझ में आया, अच्छा लगा, जितना हो सके शेयर कीजिए, कि शेयर करने से ही दूसरे बच्चे का केयर भी होगा। और Tripan study centre यही चाहता है कि दूसरे बच्चे भी इसका फ़ायदा उठा सके। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है तो जनरल सी बात दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तो एट्थ क्लास से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए सारी वीडियो यहाँ उपलब्ध है, तो आप देख सकते हो, समझ सकते हो। ठीक है, इसे सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके मोबाइल में सेव कीजिए।